माखुंद तूफान का असर आज झाबुआ जिले में भी देखने को मिला। झाबुआ जिले के लगभग हर गाँव, कस्बे और अंचल में भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है। तस्वीरों में आप देख रहे हैं, ये तस्वीरें काली देवी की तस्वीरें हैं, जहाँ पर नदी और तालाब का पानी बस्तियों में घुस गया है। निचली तस्वीर निचली जो बस्तियाँ हैं वो यहाँ पर डूब गई हैं। तस्वीरों में आप देखिए, ये काली देवी का बाजार है और जो आप रंगीन जो पॉलीथीन वाले जो छोटी दुकानें देख रहे हैं वो पूरी तरीके से डूब गई हैं। सुबह से ही बारिश यहाँ पर शुरू हो गई थी। पूरे झाबुआ ज़िले में बारिश दर्ज की गई है। खासकर जो खैडूबड़ी का इलाका है, पारा का इलाका है और जो काली देवी का इलाका है। तस्वीर में आप देखिए किस तरीके से काली देवी में इस बारिश के चलते जो पानी अंदर घुसा है, उससे आप देखिए पिकअप वैन भी पूरी तरीके से उसके टायर डूब गए हैं। करीब करीबन तीन फीट तक सड़क पर पानी भरा हुआ है। ये देखिए बस्तियाँ भी आप डूबी हुई देख रहे हैं। ये माखुंद तूफान का असर है जो कि मानसून जाते जाते बारिश कर गया है। हालाँकि इस बारिश को अच्छा माना जा रहा है। ये तस्वीर आप देखिए, ये नेशनल हाईवे इंदौर अहमदाबाद उनसाहठ की है। किस तरीके से हाईवे के एक हिस्से में यहाँ काली देवी में पानी भर गया है। दोनों तरफ ये पानी भरा हुआ है और जैसे तैसे यहाँ पर वहाँ निकल रहे हैं। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, तेज बहाव से ओवरफ्लो सापन नदी है जो कि खैरूबड़ी से गुजरती है और इस सापन नदी जो ओवरफ्लो हुई है इसके चलते काली देवी का सड़क संपर्क खैरूबड़ी के इलाके से टूट गया है। यहाँ लोग दुस्साहस लेते हुए आप देखिए सेल्फी भी ले रहे हैं, जबकि ओवरफ्लो ओवरफ्लो हो चुका है ये पुल। खैरूबड़ी के सापन नदी की ये तस्वीरें हैं। दिन भर बारिश का ये परिणाम है। शाम को ये तस्वीर उभर के सामने आई जब यहाँ पर सापन नदी इस तेज बहाव के साथ बह रही है, ओवरफ्लो हो गया है और यहाँ पर लोग इस नदी को देखने भी पहुँचे हैं। ये फिर से एक तस्वीर हम आपको काली देवी की बता रहे हैं। काली देवी की जो निचली बस्ती है वहाँ पर पानी किस तरीके से घुसा है, जनजीवन बुरी तरह से प्रभावित हुआ है और अगर ये बारिश रात भर और जारी रही तो ये बारिश का जो जल स्तर है वो तेज़ी से और बढ़ सकता है। इलाके के लोग परेशान हैं, लेकिन खास बात यह है कि आगे में रबी फसल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है इस बारिश को।
काली देवी खैड़ू बड़ी के जो बीच में मार्ग है उसके नदी का, का काफ़ी ऊपर जा चुके हैं। मैं खैड़ू बड़ी से तीन किलोमीटर दूर रहता हूँ तारा घाटी में और मैं कुछ सामान लेने आया था। उसके वजह से बीच में जो दिन में दो बजे बारिश हुई, कुछ ही देर बाद तीन बजे सापन नदी उफान पर जा रही है तो मैं बीच रास्ते में फंस गया हूँ और वो मार्ग पूरा पूरा बंद है।
नाम नाम।
और मेरा नाम राजेश।
वहाँ जो बीच में सापन नदी आती है खरडू बड़ी में, वो काफ़ी उफान पे जा रही है। तो वहाँ क्या है कि नदी दो धड़ जा रही है तो उधर के लोग उधर फंसे हुए हैं और इधर के लोग इधर नहीं आ पा रहे हैं। इसलिए के आना जाना संपर्क सही नहीं मिल रहा है। तो तेज़ बारिश के कारण नदी उफान।
मौसम विभाग के अनुसार ये जो बारिश है, जो 22 सितंबर को हुई है, वो कल भी जारी रह सकती है। खड़ूबड़ी से सिराज बंगड़वाला एवं कालीदेवी से गौरव कटकानी की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स।